दुबई में शॉपिंग करके अगर Vat refund नहीं लिया तो क्या ही किया। मैंने दुबई से आईफोन 14 प्रो मैक्स परचेस किया था और बिलिंग के दौरान उन्होंने मेरा पासपोर्ट नंबर पूछा और एक वैट का स्टिकर बिल पे चिपका के दिया। और ये जो वैट का अमाउंट था ये मुझे कलेक्ट करना था दुबई एयरपोर्ट से जब मैं इंडिया वापस आ रहा था। तो मैं पहुंच गया दुबई एयरपोर्ट के वैट रिफंड काउंटर पे। वैट रिटर्न वाले काउंटर पे मेरा बिल और वो प्रोडक्ट देख के मेरा जो वैट का अमाउंट था वो प्रोसेस कर दिया, जो कि अप्रोक्सीमेट एक हफ्ते में आपके अकाउंट में आ जाता है। एज हम दुबई के टैक्स पेयर नहीं है इसलिए हमें फोर परसेंट वैट रिटर्न मिलता है। और इस वीडियो को अपने उन फ्रेंड्स में शेयर करिए जो दुबई जाके बहुत सारी शॉपिंग करते हैं।